नमस्का एट पीम में एक वर फिर आपका स्वागत है और मैं हुदर्श पलकुपता 22 दी को अजुद्य में जिस तरह भगवान राम की प्रान प्रतिष्ठा होने जा रही है उसको लेके सारे देश के अंदर एक तुहार सा महौल बुरा हुआ है जमु किश्मीर की बात करें तो यहां भी लोग बहुत ही अपसाहित हैं मंदर सज रहे हैं और सुबह परवात फेरी और बगवान राम के जायकारों से सारा शहर कुझ उड़ता है तब बगवान राम की बात करें तो राम के लीलाओं की बात होती है तो राम लिलाओं का मंचन जो है जम्मू में बहुत पशूर है जीवन जो बहुत बड़े की फिल्म स्टार थे जिनका नाम उंकार किशन धर था वो जम्मू की राम लिला सनातन धर्म सवा की राम लिला से उन्हें आपके जीवन की शुरुआत की थी और बहुत बड़े स्टार बन केके इसी तरह चरतर अभिनेता ओम प्रकाश्च उनको भी जम्मू की रामली लव से निकल के बाहर गये हुए है और यसी के साथ साथ भी पंदर्शिव कुमार संदूर बात एक है पूरे विश्व में उनका नाम है वो भी इनी स्टेज़ से निकल करके है और जब रामली लोग की बात करते है तो उसमें से सनातन दर्मसवाद दिवाने मंदर सोशल ड्रामाटी कलाब नईवस्ती और आरसपूरा में बहुत मशूर थे रामली लोगे और आरसपूरा में एक बहुत बड़े फिल्म स्टार केल सैगल वहाँ पे सीता का रोल करते थे वो भी बाद में मंबई के फिल्म स्टार में एक बहुत बड़े अविनेता और गाइक बने आज भी दुनियों से याद करती है लेकिन इनके साथ-साथ सबसे पराणी जो राम लिला है एक सो बाइस साल तगरिवन एक सो बाइस साल पराणी राम लिला बसुली की है बसुली की राम लिला जो है पुरे विश्व में मिशूर है यकि बसुली की राम लिला का ऐसी राम लिला है जिसे स्टेज या मंचन नहीं किया जाता, पर्दे नहीं होते, सिर्फ जो कलाकार होते हैं, वो मेकप करते हैं, त्यार होते हैं, और वहीं पर राम लिला का शुरुआत हो जाती है, और सबसे बड़ी बात है, कि वहां के जो लोग हैं, वो इस राम लिला के पात्र होते हैं, लेकिस सबसे बड़ी जो ख़वर मैं आपको दिने जा रहा हूँ कि बसोली की राम लिला जो है प्रान पर्तिष्टा के अफसर पर अयुद्या में इसका मनचन किया जा रहा है यह जम्मू वालों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है कि जम्मू कठुआ जो है वहाँ जो बसोली है वहाँ की राम लिला जिसके बारे में मैंने जिकर किया है इसका मनचन अयुद्या में होगा और दूसरी जम्मू के लिए एक और खुशखबरी है शिरी अमर्राथ वेलफिर जो सोसाइटी है वह अक्सर जम्मू में अमर्राथ जी की यात्रा शुरू होती है तो रेल्वे स्टेशन के बाहर वह एक लंगर लगाते हैं और यब तक यात्रा चलती है लंगर चलता रहता है यह अवर्राथ वेलफिर सोसाइटी जो है ये भी 25 तारीक से लेके 2 महीने तक अयुद्या में राम की पोड़ी जो लता मंगेशकर चोक के नाम से बना है वहाँ पे लंगर लगाएगी ये लंगर सेवा सुबा ब्रेकफास भी होगा लंच भीट होगा डिनर भी होगा ये पांच हजार लोगों को रोज वहाँ पे खाड़ा खिलाएगी इस बात की सूचना हमें इसके चेर्मेन जो इंजिनिर किरन वातल है उन्हें अजोद्या से हमें दी है और साथ में उनके प्रेजिड़न जो है अनिल गुप्ता और जनल सेक्रेटी ओम परकाश इन दुनों बहाँ पे गे होगा है उन्हें हमें यह सूचना दी जो तो यह जम्मू के लिए भी एक अच्छी बात है और दूसरी ख़वर जो आपने सुबह भी ब्रेकिंग की थी कि उस दिन आदे दिन की छुटी होगी जिस दिन परान प्रतिष्टा होगी ताकि मंदरू में लोग जा सके बगवान राम को वहाँ पे बजन कर सके उनका दर्शन कर सके और अजुद्या का जो नजारा है वहाँ पे मंदरू में बैठके जा अपरे घर में बैठके भी दिख सके तो आई अब नजार डालते हैं आज के समाचार उपर जब मुसीले के साथ लगते सांबा जिले में अंतरास्ट ये सीमा के पास गुरुवार सुबा संदिग्द सुरंग मिलने की सूशना मिली जानकारी मिलते ही पुलीस और सुरक्षाबलों की टीम मौके पर पहुंची टीम ने इलाके की घेरबंदी कर तलाशिय ब्यान शुरू किया तलाशिय के लिए खोजी कुत्ते और आधूनिक उपकरन की मदद ली गई साथ ही मोके पर जेसी भी भी मंगाई गई बताया चारा है कि सांबा जिले के राजा पूरा तैसील जराई गाउं में संदिग्द सुरंग होने की खबर मिली है ये इलाका जंगली जाडियों से गिरा हुआ है पास में ही एक नाला भी बहता है और ये क्षेत्र अंतरास्टी सीमा से करीब धाई किलोमीटर की दूरी पर स्थित है अधिकारियों ने बताया कि मोके पर फिलहाल कोई सुरंग नहीं मिली सुरंग मिलने की सूचना पर इलाके की गेराबंदी कर तलाश अभियान चलाया गया गंतंतर दिवस को लेकर अंतरास्टी सीमा के पास पूरी चोकसी बरती जा रही है जेंसी द्वारा लगातार अतिकरमन हटाओ अभियान चलाया जा रहा है उसे अंदर करवाया गया और लोगों को चतावनी देते हुए कहा गया कि अगली बार अपनी दुकानों का सामान बाहर ना रखें क्योंकि आने चाने वाले लोगों को दिक्कत का सामना करना पड़ता है और इससे बहुत सारे हाथ से भी होते हैं। अस्पताल उधुंपूर रैफर किया गया है हालांकि अभी तक धमाका कैसे हुआ इसके पीछे किसका हाथ था अभी तक इनकानों का पता नहीं चल पाया है। आज एक बड़ी आतंकी घटना को टाल दिया। बारतिय सेना कश्मीर को आतंक मुक्त रखने की अपनी प्रतिबदता पर कायम है। 22 चनवी को आयोदिय में राम लला की प्रान परतिष्ठा समरुख के उपलक्षमी जम्मू शहर में उत्सव की तैयारियां चल रही है। शहर के वभीन दार्मिक स्थलों पर जैसे बावेवाली माता मंदीर, शिरी रोगनाची मंदीर, शिब मंदीर आदी अन्य मंदीरों में भवे उत्सव का आयोजन किया जाएगा। इसके लावा कई संगटनों ने भी लोगों से इस दिन को दिवाली की तरह मनाने का अवाहन किया है। जमू में सुरक्षा चाक चोबंद कर दी गई है। प्रवेश, निकास, पॉइंट और शहर की और जाने वाली सड़कों पर नाकिव और मबाइल वाहन चोखियां स्थापित की गई है। साथ ही भारत पाकिस्तान सीमा तक सुरक्षा बलों और पुलीस को अलर्ट कर रखा है। आगामी, सप्ताह में गंतंतर दिवस और शीरा मंदिर प्रान परतिष्टा समारों हैं। ऐसी में कोई अप्रिये गटना से बचने के लिए सुरक्षा उपाई किये जा रहे है। सुरक्षा बलों की टीमे मुस्तैद हैं। शहर सहित गरामीनक शेत्रों में वाहनों और रहगीरों की जाँच की जा रही है। इससे पहले बुद्वार को जमू जिले में सुरक्षा विवस्ता का जाइजा लेने के लिए जमू जोक्टर विनोत कुमार गुपता ने शहर के वबिन चेकिंग पॉइंट और नाकों का दोरा किया और निदेश जारी किये। इस दरान उन्होंने इंदिरा चोक नाके पर जाकर जान्च की परक्रिया का जाइजा लिया और पुलीस कर्मियों को और चोक सी बढ़ाने के निदेश दिये। जिला जम्मू के साथ लगते सांबा जिले के गड़वाल में हुई अक्षे शर्मा की हत्या का आरोपी साहिल शर्मा बीती बुदवार की रात रामगर पुलीस थाने से फरार हो गया। सुशना मिलते ही पुलीस के आला अधिकारी मौके पर पहुंचे आरोपी की तलाश के लिए सबी चोक चराहों की पुलीस ट्वीमों को अलट कर दिया गया है। पुलीस ने आरोपियों के पास से दो पिस्टल, तीन मैगजीन, साथ जिन्दा कार्तूस, एक टोका और अपराद में इस्तेमाल किया जाने वाला एक वाहन जब्त किया है। पकड़े के चार औरोपियों में से एक औरोपी, साहिल शर्मा बिती रात ठाने से बागया। सर्दी के मौसम को देखते हुए डारेक्टरिट आफ स्कूल एजुकेशन की तरव से एक आदेश जारी किया गया है, जिसमें बच्चों की चुटियां एक्स्टेंड करके 19 तारीक तक बढ़ा दी गई है। लेकिन इसमें टीचर्स को आना है और स्टुडेंट्स को जो चुटियां हैं वो 19 तारीक तक रहेंगी। कार चालक और ट्रैफिक करमचारी के बीच उस समय बहस छिड़ गई जब ट्रैफिक करमी ने चालक को उसका सामान अपनी ही गाड़ी में लेने से मना कर दिया। चालक का कहना था कि वो अपनी वैन में अपने घर का सामान लेका जा रहा है। उस पर चालक और ट्रैफिक करमी के बीच बहस छिड़ गई। पूरी तस्वीर हैं आपको दिखाई और एक आत्मी को रोका गया और उसके बाद उसने ये कहा गया कि उसनों ने स्टीट बैट लगाई गई थी लेकिन उसका ये अगंतंत्र दिवस की तैयारियों की सुरक्षा हेतू हर आने जाने वाले की गहन चांच की जा रहे हैं और खास तोर पर स्टेडियम के अंदर हर वाहन की चेकिंग करके ही उसे अंदर जाने की अनुमती दी जा रहे हैं। कि देखी जनाव डिपार्टमेंट का हो चाहे कोई भी आदमी हो पूरी जांच के बाद ही हर आदमी को जांच से छोड़ा जाएगा। नशमुक्त अभ्यान की तैत कॉमुनिटी सर्वीस एंड सोचल जस्टीस क्लब अफ उत्साद्वारा है। Addiction Dialogue on Drugs का आयोचन जमू युनिवस्टी में क्या गया इसका मकसद ड्रग्स से हो रहे दुश परवाब से चात्रों को जागरू करना था इस मोके पर हरिश कुमार, Assistant Director, Narcotics Control Bureau ने अधिक जानकारी सांचा की उनको सपोर्ड देते हैं और घर में बच्चे होते हैं उनको सपोर्ड देते हैं तो वो पूरा एक परिवार का ही नहीं बलकि पूरे राष्ट की बैकबॉन है राष्ट के जो human resources हैं उनमें उनका prime role है क्योंकि वही आगे चलके देश को भी चलाएंगे तो युवाओं को और उर्जावान बनना है और हमें मेरा जैसे आदर्ष है स्वामी विवेका नन जी उनकी तरह उनको आदर्ष मानके हमें अपने देश के लिए हमें अपने समाज के लिए परिवार के लिए सब के लिए लगातार मेहनत कर उजवल भविश्य बनाना है और तो पेरेंट्स को यह चाहिए कि बजाए उनको बहुत एक्स्ट्रीम कंट्रोल करने की उनके साथ एक दोस्ती का व्यभार निभाएं, उनके साथ बैठें, टाइम दें उनको, समय दें, मैं जानता हूँ कि आज के टाइम पर स्ट्रेस्फुल जॉब्स हैं, सब बहुत रात द ना आने दें, और अपने बच्चों के साथ दोस्ती का व्यभार निभाएं, उनके साथ पूरा दिन क्या हुआ, उनके साथ चर्चा करें, और अगर कहीं पर कोई समस्या नजर आ रही है, बच्चे का जैसे ग्रेड्स या पढ़ाई में कहीं अचानक मार्क्स कम हो रहे हैं, तो उसके तह तक जाने की कोशिश करें, बच्चों के साथ जितना दोस्ती के साथ रहेंगे, उतना ही वो आपको बताएंगे कि कहीं उनको किसी तरह का गलत environment तो नहीं देखने को मिला, या कहीं वो उसमें पढ़तों नहीं गए हैं, तो मैं ये कहूंगा पेरेंट्स को, कि नजर रखें, कंट्रोल, कल आठ मजे फिर आप से बेट होगी, तब तक इसाथ दीजिये, नमस्कार.